नमस्कार, आप देख रहे हैं THE Dastak 24। PM Modi के नए सलाहकार की हुई नियुक्ति। पुराने सलाहकार नृपेंद्र मिश्रा ने दिया इस्तीफा। नृपेंद्र मिश्रा ने ऐसे समय में इस्तीफा दिया जब भारत की जीडीपी वृद्धि 2019-20 के जून तिमाही में 5 साल के निचले स्तर पर 5% से भी अधिक कम हो गई है, जो मार्च तिमाही में 5.8% थी। नृपेंद्र मिश्रा भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई के अध्यक्ष भी थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, 5 वर्षों तक पीएमओ की सेवा और लगन से काम करने के बाद भारत के विकास प्रक्षेप वक्र में एक अमिट योगदान देने के बाद श्री नृपेंद्र मिश्रा जी अपने जीवन के नए चरण को शुरू करेंगे। उनके भविष्य के प्रयासों के लिए उन्हें मेरी शुभकामनाएं। फिर पीके मिश्रा बने प्रधान सचिव। वहीं पीके मिश्रा ने भी बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव के रूप में अपना कार्यभार संभाल लिया है। उन्होंने नृपेंद्र मिश्रा की जगह Principal Secretary का पद संभाला है। कौन है पीके मिश्रा? पीके मिश्रा को पीएम मोदी का काफी करीबी माना जाता है। कहा जाता है कि साल 2001 से 2019 तक नरेंद्र मोदी ने अगर किसी एक अफसर पर लगातार भरोसा जताया है तो वह है प्रमोद कुमार मिश्रा। पीके मिश्रा ओडिशा के संबलपुर जिले के रहने वाले हैं। वह 1972 बैच की आईएएस ऑफिसर हैं, जो गुजरात कैडर से आते हैं। पीके मिश्रा ने गुजरात में पहली बार सीएम बने नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव के तौर पर काम किया। उन्होंने ही पहली बार नरेंद्र मोदी को फाइलें पढ़ना सिखाया था। दोनों अधिकारियों का कार्यकाल प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल तक या अगले आदेश तक रहेगा। नई दिल्ली डॉक्टर पीके मिश्रा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया मुख्य सचिव और पूर्व कैबिनेट Pk Sinha को मुख्य सलाहकार नियुक्त किया गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने दोनों नियुक्तियों को बुधवार को मंजूरी दी। फिलहाल पीके मिश्रा प्रधानमंत्री के अतिरिक्त सचिव के तौर पर कार्यरत थे। पूर्व मुख्य सचिव नृपेंद्र मिश्रा के रिटायर होने के बाद उन्हें यह जिम्मेदारी दी गई। Pk Sinha पिछले महीने कैबिनेट सचिव के पद से रिटायर हुए थे। इसके बाद उन्हें प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ में विशेष कार्य अधिकारी नियुक्त किया गया था। इन दोनों अधिकारियों का कार्यकाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल या अगले आदेश तक रहेगा। अब कौन है Pk Sinha? प्रदीप कुमार सिन्हा उत्तर प्रदेश कैडर के 1977 बैच की आईएएस अधिकारी हैं। उन्होंने भारत के विद्युत सचिव के रूप में कार्य किया।
और भारत के नौवहन सचिव थे। Pk Sinha अर्थशास्त्र में स्नातक हैं और अर्थशास्त्र में स्नातकोत्तर उपाधि रखते हैं। उन्होंने भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार दोनों में विभिन्न प्रमुखों के पद पर कार्य किया है। तो आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं।